सो गाइस, फिर से आइए एक बार हम ladies trouser ki cutting के बारे में हम आपको लेकर के चल रहे हैं। ये हमारा दो मीटर का कपड़ा है। फ़िलहाल ये आप एक अस्सी में भी ट्राउज़र निकल आता है, इसमें दो मीटर है तो फ़िलहाल ज़्यादा है, कोई दिक्कत नहीं है हमें, ज़्यादा होना भी थोड़ा कपड़ा ज़रूरत है। अब हम इसमें पहले फ्रंट, तो हम इस प्रकार से कपड़े को डबल पल्ला में इस हिसाब से फोल्ड कर लेंगे। इस प्रकार से अच्छी तरीके से हम डबल कपड़े को इस प्रकार से बिछा लेंगे। तो पहले हम फ्रंट पल्ला की cutting करेंगे, यानी सामने के पल्ला की cutting करेंगे हम। अब इस प्रकार से हम कपड़े को बिछा लेंगे। अब इसके बाद में ऊपर की मार्किंग, जैसे हमारी किनारी इधर उधर रैंच होती है तो इसके लिए सीधा कर लेंगे हम। अब ये हमारी सीधी मार्किंग हो चुकी है। अब हम लास्टिक डालने के लिए यहाँ पे दो इंच का इस प्रकार से मार्किंग कर लिया। यहाँ पे हमारी लास्टिक, और लास्टिक जहाँ से हम पड़ेगी यहाँ से लंबाई का पहले हम थाई यानी लटक, तो यहाँ पे बारह इंच लटक हम इस प्रकार से डाउन कर लेते हैं। फिर लंबाई, लंबाई हमारी 36 इंच यानी 26 इंच लंबाई है, तो यहाँ पे 26 इंच का निशान लगा लेंगे और दो इंच मोहरी के दबाव के लिए ले लेंगे। अब इस प्रकार से ये हम मार्क कर लेते हैं। अब इस प्रकार से हम मार्किंग हमारी ये हो चुकी है। अब दोस्तों हम आ जाते हैं रान की तरफ। रान कमर के हिसाब से होती है, जैसे हमारी कमर 28 इंच है तो तेरह रखेंगे और 30 इंच है तो 14 इंच। तो यहाँ पे हम दोस्तों तेरह इंच के हिसाब से रखेंगे, तो तेरह इंच यहाँ पे निशान लगा लेंगे। और तेरह का जब हम आधा करेंगे तो यहाँ पे साढ़े छः, साढ़े छः इंच जो होगा वो हमारा बीच का निशान होगा, तो यहाँ पे साढ़े छः इंच का निशान लगा लेंगे हम। और इसके बाद में तेरह इंच यहाँ पे, अब यहाँ पे एक इंची इस प्रकार से निशान लगा लेंगे। अब इसी प्रकार से ऊपर भी निशान लगा लेते हैं। अब ये हमारा हो चुका है। अब ये वाला हमें हटा देना है और इसको मार्किंग इस प्रकार से कर लेना है। अब हम बीच वाली भी मार्किंग कर लेते हैं, साइड की कोई ज़रूरत नहीं है करने की। अब आ जाते हैं मोहरी की तरफ। पहले हम बीच का निशान साढ़े छः इंच है, तेरह का मैंने साढ़े छः रखा था। अब यहाँ पे तेरह इंच मोहरी हम रखेंगे तो यहाँ पे सवा तीन और यहाँ पे साढ़े छः, इस प्रकार से सवा तीन साढ़े छः, सवा तीन का साढ़े छः होगा और साढ़े छः का तेरह हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम मार्किंग बीच वाली कर लेते हैं। अब ये साइड वाली मार्किंग बची, तो ये जहाँ पे हमने इस प्रकार से पहले अपनी तरफ इस प्रकार से मार्किंग कर लेंगे। अब इसको हम इधर कोई ज़रूरत नहीं हमें करने की। अब इधर के साइड में आ जाते हैं। अब जहाँ पे हमने एक इंची ज़्यादा लिया था वहीं पे लगाएंगे इस प्रकार से।
अब ये जो एक इंची का हमारा गैप बच जाएगा, इस प्रकार से मार्किंग, एक इंची जो गैप बचेगा उसको हम इस प्रकार से हल्का सा राउंडिंग कर लेते हैं। अब ये हमारा फ्रंट पल्ला cutting हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम आपको यहाँ पे पॉकेट के बारे में बताते हैं, डेढ़ इंची और प्लस साढ़े छः, डेढ़ या दो इंची ले सकते हैं। यहाँ पे डेढ़ इंची इस प्रकार से हम हल्का सा गुटका खोलते तो ये गुटका हम सब उठा लेंगे। यहाँ पे पॉकेट लगेगी हमारी और यहाँ पे हम चाक खोल लेंगे मोहरी की तरफ नीचे की। अब हम आ जाते हैं बैक पल्ला यानी पीछे के पल्ले की cutting. तो कपड़े को फिर से उसी प्रकार से हम इस प्रकार से फोल्ड कर लेंगे अच्छे तरीके से, जैसे मैंने सामने को किया था। अब इसी पे अपना हम सामने को रख लेते हैं, जो हमने फ्रंट पल्ला cutting कर रखा है उसी को इस पे हम रख लेते हैं। अब दोस्तों हम आपको बैक पल्ला की cutting बताएंगे किस प्रकार से करते हैं। तो बैक पल्ला में हमें क्या करना है, हमें बैक पल्ला में मात्र कुछ नहीं करना होता है। यहाँ पे एक इंची का दबाव ले लेते हैं और यहाँ पे और यहाँ पे एक इंची और यहाँ पर एक इंची। अब इतना ही मेरे को मात्र करना पड़ता है बैक पल्ला में, क्योंकि मार्जिन हम इसमें ही बैक पल्ला में ही लेते हैं और सामने का फिटिंग करते हैं। तो इस प्रकार से मार्किंग फिर से राउंडिंग कर लिया। अब इसको भी हम उसी के हिसाब से बिल्कुल cutting कर लेंगे। ये बैक पल्ला की भी हमारी cutting हो जाएगी। तो यहाँ पे अब हम इस प्रकार से बैक पल्ला की भी cutting कर लेते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब लाइक करना दोस्तों ना भूलें। इसी प्रकार से हम आपको हर ट्राउज़र design हो या cutting हो या सिलाई हो, इसके बारे में बताते आ रहे हैं और बताते रहेंगे हम। ये इस प्रकार से cutting हो चुका है दोस्तों। अब इसके बाद में सिलाई के बारे में बाद में बताते हैं दोस्तों।